और गाइस सीबीएसई की तरफ से बहुत ही इंपॉर्टेंट सर्कुलर जारी हुआ है, बहुत बड़ा गुड न्यूज है, एक नहीं दो दो गुड न्यूज है, दोनों चीजें मैं दिखाने वाला हूं और दोनों चीजें ना एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, तो बहुत बड़ा गुड न्यूज। लेकिन आज का दिन है बहुत स्पेशल, बहुत खास, क्योंकि आज है मकर संक्रांति। तो मकर संक्रांति की, पोंगल की, टुसु पर्व की तुम्हें, तुम्हें पार, तुम्हारे परिवार के सभी सदस्यों को ढेरों शुभकामनाएं। ईश्वर करे कि भाई तुम्हारा एक एक पल, जिंदगी का एक एक क्षण बहुत ही खूबसूरत बीते। क्या है अभी का अपडेट, जल्दी से आते हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि अगर तुम पहली बार हमारे चैनल में आए हो तो जल्दी से, ये तुम्हारा खुद का चैनल है यार, सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलना। कल ही कल मैंने तुमको एक वीडियो दिया था जिसमें क्लास टेन साइंस का ऑफिशियल ब्लूप्रिंट मैंने तुमको दे दिया है, मतलब कहां कहां चैप्टर वाइज वेटेज क्या है, कहां कहां से क्वेश्चन आ रहे हैं, सब कुछ मैंने बता दिया है। बाद बाकी तुम खुद ही देखोगे जब चैनल के अंदर विजिट करोगे कितने इंपॉर्टेंट वीडियोज यहां पे मैंने तुम्हारे लिए डाले हुए हैं, देखना एकदम बनता ही बनता है। खास इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूं, वहां से भी तुम जा सकते हो, ठीक है। लेकिन फिलहाल क्या है गुड न्यूज, देखो भैया अब बोर्ड एग्जाम में बहुत कम समय बचा है। आज से अगर देखो तो शार्प एक महीना है, पंद्रह फरवरी से तुम्हारे एग्जाम्स हैं। लेकिन होता क्या है, एग्जाम में बहुत सारे इश्यूज पिछले कई सालों में निकल करके आए, बच्चे बड़े मेहनत करके, घंटों मेहनत करके, रात रात जाग करके पढ़ते हैं, ठीक है, लेकिन उनके आंसर को सही होने पे भी मार्क्स नहीं मिलता है, तो सोचो क्या होगा। अब इसको लेकर के दिल्ली का, दिल्ली हाई कोर्ट का एक नहीं दो दो जजमेंट आ चुका है, दो दो जजमेंट आ चुका है। मैंने तुमको बताया था तीन चार दिन पहले भी एक दिल्ली हाई कोर्ट के सामने में एक बड़ा केस सामने आया कि जिसमें एक स्टूडेंट को पूरा मार्क्स मिला हुआ था, इंटरनल असेसमेंट में फुल मार्क्स था, लेकिन स्कूल वालों ने गलती से अपलोड कर दिया गलत मार्क्स, तो वो बेचारी वो स्टूडेंट जो थी वो फंस गई। अब दिल्ली हाईकोर्ट में इसी को लेकर के एक और याचिका पर एक दिल्ली हाईकोर्ट का एक बड़ा जजमेंट आ गया है, वो जजमेंट भी मैं तुम्हें बताऊंगा, लेकिन पहले वो सर्कुलर जरा सा देख लो। ये देखो सीबीएसई का ऑफिशियल वेबसाइट, मेन वेबसाइट पे जैसे ही तुम जाते हो, ये देखो तुम यहां पहुंच जाते हो और यहां पर practical project work internal assessment को लेकर के बहुत ही इंपॉर्टेंट सर्कुलर आ गया है। ये देखो आज का डेट है पंद्रह जनवरी, देख रहे हो पंद्रह जनवरी, अभी से कुछ देर पहले आया, पूरे यूट्यूब पे सबसे पहले हम तुम लोगों को बता रहे हैं, तो प्लीज इस वीडियो को शेयर करना, ठीक है। और ये देखो अब यहां पे क्या है, साथ ही साथ में मुझे कमेंट सेक्शन में चाहिए कि भाई बोर्ड एग्जाम को लेकर के तुम्हारी तैयारी कैसी है और कौन सा तुम्हारा हार्ड सब्जेक्ट है, ठीक है, क्योंकि नेक्स्ट चीज बहुत इंपॉर्टेंट आने वाला है। अब कल का खास दिन भी देख लेंगे, लेकिन पहले यहां पे देखो कि दिल्ली हाईकोर्ट के जजमेंट के बाद में और फटकार के बाद में सीबीएसई को फटकार पड़ी, बहुत फटकार पड़ी, बहुत बेइज्जती हो गई। तो यहां पे सीबीएसई ने आनन फानन में ये देखो प्रिंसिपल्स को, हेड ऑफ इंस्टीट्यूशंस को, सभी को ये जो नोटिस है ना वो भेज दिया, ईमेल कर दिया, और इसके अंदर बहुत स्ट्रिक्टली बोला है क्या करने के लिए, uploading the correct marks of practical project internal assessment, कि भैया स्टूडेंट मेहनत करके जाता है, तुम लोग अच्छे मार्क्स नहीं चढ़ाते हो, मतलब सही मार्क्स नहीं चढ़ाते हो, इसको लेकर के स्टूडेंट सफर क्यों करे। सही बोला कि नहीं बोला? सही बोला तो लिख दो सही बोला। अब यहां पे इस जरा जो दिल्ली हाईकोर्ट का जजमेंट है इसको भी समझ लेते हैं क्या है ये मामला। दे-, ये देखो तुम्हारा बोर्ड एग्जाम को लेकर के फैसला है कि दिल्ली हाई कोर्ट के जज ने कहा है, फैसला सुनाया है कि student entitled to full marks, ये देख रहे हो, स्टूडेंट को पूरे मार्क्स मिलने चाहिए इफ, यदि examiner fails to award marks. अगर ऐसा हो जाए भैया कि खुदा ना खास्ता बच्चे ने आंसर लिखा, टीचर ने मार्क्स देना भूल गया, ठीक है, टीचर मार्क्स देना भूल गया बट पुट्स अ टिक, ये देखो अगेंस्ट आंसर प्रोवाइडेड। मतलब मान लो, समझ रहे हो इसका मतलब क्या हुआ कि तुमने आंसर लिखा, ठीक है, टीचर ने टिक भी लगा दिया, लेकिन मार्क्स देना वो भूल गया। अब तुम बोलोगे सर ऐसा होता है? बिल्कुल होता है। तुम लोगों को पता है यार, मैं सीबीएसई के कॉपी चेकिंग प्रोसेस से, सीबीएसई से सालों से, बहुत सालों से, बीसों सालों से मैं जुड़ा हुआ हूं। तो भाई आ, मैंने अपने आंखों के सामने में ऐसे हजार चीजें होते हुए देखी हैं जहां पे बच्चा को मार्क्स मिलना चाहिए था, गलत मार्क्स हुआ, वो उन्होंने क्लेम किया, ठीक है, कॉपी रीचेकिंग प्रोसेस पे भी डाला, कोर्ट वगैरह में भी गए और उनके मार्क्स बदल गए, राइट। अब यहां देखो, इस बात को मैं समझा देता हूं। कहने का मतलब यह हुआ कि सपोज यहां दो तीन आंसर हैं, आंसर नंबर वन टू थ्री। अब टीचर ने मान लो क्या किया कि भैया ये तीन आंसर लिखे हुए हैं, इस आंसर को चेक किया, इस आंसर को चेक किया, इस आंसर को चेक किया, यहां पे बैठा दिया तीन मार्क्स, यहां बैठा दिया चार मार्क्स, मगर यहां चेक करके वो मार्क्स देना भूल गया। तो होता क्या है कि भैया स्टूडेंट के तो मार्क्स कट गए, उसने तो पूरा लिखा है। अब यहां पे कोर्ट का यह कहना है कि गलती से भी अगर टीचर ने टिक किया है और मार्क्स देना भूल गया तो उसको देना पड़ेगा फुल मार्क्स। मान लो ये क्वेश्चन पांच मार्क्स का है तो टीचर अगर मान लो तीन देता, ठीक है, तीन देता, साढ़े तीन देता, दो देता, लेकिन अगर उसने मार्क्स नहीं दिया तो उसको पूरा पांच का पांच देना पड़ेगा, फुल मार्क्स देना पड़ेगा। तो है ना ये खुशी की बात, बहुत बड़ा गुड न्यूज है, क्योंकि भाई तुम्हारे राह के कांटे जो है ना वो निकलते जा रहे हैं। तो इस बात पे एक लाइक बनता है हमारे दिल्ली हाई कोर्ट के लिए भी, हमारे कोर्ट्स के जजमेंट के लिए भी, ठीक है। अब यहां पे देख लो, यहां पे इसी बात को, इस चीज को इस सर्कुलर में भी उठाया गया है। ये देखो, मैं तुमको दिखा दे रहा हूं, देख रहे हो, ये देखो, रुक जाओ, ये देखो पॉइंट नंबर सेवन में यहां देखो, ये देखो पॉइंट नंबर सेवन, ठीक है, ये देखो पॉइंट नंबर सेवन में it is also brought to the notice of the principals that in a recent matter, हाल के एक मैटर में क्या हुआ है, प्रिंसिपल को ये बताया गया, honourable high court of Delhi has rejected an appeal of the petitioner to correct the marks which were uploaded wrongly on the server. मतलब कि भाई दिल्ली हाई कोर्ट का पहला वाला जजमेंट जो मैंने अभी तुम लोग को बताया कि कुछ दिन पहले ये अपडेट हमने सबसे पहले दिया था कि भाई एक स्टूडेंट को पूरे मार्क्स मिलने चाहिए थे, लेकिन स्कूल वालों ने गलत मार्क्स अपलोड किया, तो इसके लिए झाड़ पड़ चुका है। और इसीलिए सीबीएसई ने, सीबीएसई के जो एग्जामिनेशन कंट्रोलर हैं, ये देखो डॉक्टर संयम भारद्वाज, भाई इन्होंने साफ साफ कहा कि आप लोग कर क्या रहे हो भाई, बच्चों के मार्क्स क्यों गलत चढ़ाते हो। ये देखो, ये देखो, क्योंकि भाई यहां साफ साफ कह दिया गया है पॉइंट नंबर एट में कि the marks once uploaded will be final, एक बार मार्क्स जो चढ़ गया वो फाइनल होगा for the declaration of result and no correction thereafter will be permitted, कि इसके बाद में भाई और कोई चेंजेस नहीं होंगे, एक बार मार्क्स चढ़ गया तो चढ़ गया, फिर स्टूडेंट क्यों सफर करे। और इसीलिए यहां क्या कहा गया है कि ये देखो, आ, ये देखो यहां पे कहा जा रहा है कि गड़बड़ी होती है, स्कूल वाले प्रिंसिपल वाले वो लोग बोल बोल के पार कर जाते हैं कि यार हम क्या करें, जो ऑपरेटर है कंप्यूटर ऑपरेटर उसने चढ़ा दिया। तो अब ऐसा नहीं होगा। यहां पे कहा गया है कि जो मार्क्स लिस्ट है ना मस्ट बी साइंड, ये देखो must be signed by the internal examiner. Internal examiner के द्वारा वो जो मार्कशीट है वो साइन होना चाहिए, एक्सटर्नल एग्जामिनर के द्वारा भी, and the principal for records, और साथ ही साथ प्रिंसिपल के द्वारा भी, ताकि जिम्मेदारी जो है वो तय की जा सके कि गलती हुई है तो पनिशमेंट मिलेगा। तो पनिशमेंट किन किन को मिल सकता है, तीन का नाम मैंने तुमको दिखा दिया। अब यहां पे मार्क्स गलत नहीं चढ़ेगा किसी भी हालत में। ये देख रहे हो यहां क्या क्या कह दिया गया है, फर्स्ट ही पेज में देख लो कि भैया अब गलती नहीं होगी। ये देखो, it has been observed that schools are sometimes not giving proper attention to the responsibility, मतलब मार्क्स चढ़ाने के सही जिम्मेदारी को वो सही से निभा रहे हैं। तो मतलब यहाँ पे हो गया है बहुत बड़ा गुड न्यूज। तो ये बड़ी खुशखबरी है कि भैया अब तुमको अपने मार्क्स के लिए फाइट बैक नहीं करना पड़ेगा, स्कूल्स खुद तुम्हारे पास से उल्टे पैर सिर के बल चलकर आएंगे, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करना बनता है और मुझे जल्दी से बताओ ये वीडियो तुमने देखा कि नहीं देखा। क्लास टेन साइंस का पूरा chapter wise weightage, important topic सब कुछ मैंने बताया है। अगला वीडियो कल बहुत इंपॉर्टेंट आने वाला है। यार तुम लोग सपोर्ट नहीं करते हो तो मेरे लिए भी काम करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, मोटिवेशन सबको चाहिए। और एक और बात चाहिए मुझे कि किस टाइम तुम लोग ज़्यादा से ज़्यादा हो सकते हो सुबह से लेकर के रात तक के बीच में, कि मैं वीडियो अपलोड कर सकूं और तुम लोग सब एक साथ आ सको। साथ ही साथ मैं कुछ लाइव क्लासेस लेना के लिए शुरू कर रहा हूं दोबारा से, ठीक है, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के टेस्ट सीरीज भी। So please guide me all. आप मेल कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, मैं हर मैसेज पढ़ता हूं, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना, अभी के लिए बस इतना, और यस मिलते हैं next very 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 important video में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।